Hello friends, welcome to online study series. Friends, आज की इस वीडियो के माध्यम से कक्षा बारह हिंदी के बहुविकल्पी प्रश्नोत्तर को सॉल्व करेंगे, जो कि आपका बोर्ड परीक्षा 2022 के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है आज का सेशन। तो अगर आप बोर्ड परीक्षा 2022 को देने वाले हैं तो इस वीडियो को शुरू से एंड तक देखिए, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से मैं यहाँ पे ए टू जेड यहाँ पे बहुविकल्पी प्रश्नों को बता दूंगा, जो कि बोर्ड के पेपर में हूबहू सेम टू सेम यही आएगा। अगर आप इतना देख लेते हैं, ठीक ना, तो आपका बोर्ड के पेपर में एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा, ठीक ना। तो वीडियो शुरू से एंड तक देखिए और चैनल पे पहली बार विजिट कर चुके हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में सारे बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। तो देखिए, हम यहाँ पे इस वीडियो के माध्यम से कम से कम 20 से लेकर के 30 एम सी क्यू क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, ठीक ना, और समझेंगे, ठीक ना, उसको याद हो जाएगा। अगर आप ये वीडियो लास्ट तक देख लेते हैं तो आपको इसी वीडियो के माध्यम से जितने भी यहाँ पे मैं यहाँ पे बहुविकल्पी प्रश्नोत्तर करवाऊंगा सब यहाँ पे आपको याद हो जाएगा। तो कृपया करके वीडियो को लाइक कर दीजिए और वीडियो को शुरू से एंड तक देखिएगा, ठीक ना, प्लीज़। चलिए पहला नंबर क्वेश्चन को समझते हैं। क्या बोला जा रहा है कि सरस्वती पत्रिका के प्रथम संपादक हैं, लेकिन आपसे पेपर में इस तरीके से पूछा जाएगा, चार ऑप्शन दिया गया होगा, ठीक ना, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो। मैं आपको दिखा भी देता हूँ। यहाँ पे देखो, सेम टू सेम यही क्वेश्चन 2014 और 2016 में आया हुआ क्वेश्चन है कि सरस्वती पत्रिका के प्रथम संपादक हैं, इस तरीके से। पहला ऑप्शन है महावीर प्रसाद द्विवेदी, सेकंड ऑप्शन है आपका श्याम सुंदर दास, थर्ड ऑप्शन है आपका जयशंकर प्रसाद और चौथा ऑप्शन है हरदेव बाहरी, ठीक ना। तो इस क्वेश्चन को कैसे हल करेंगे इसको मैं यहाँ पे अपने उत्तर पुस्तिका में लिख के बताता हूँ, ठीक ना। तो सरस्वती पत्रिका के प्रथम संपादक कौन है? श्याम सुंदर दास। तो श्याम सुंदर दास को यहाँ पे लिखना है ब्लू पेन से, यहाँ पे लिख देना है आपको श्याम सुंदर दास। क्या लिखेंगे? श्याम सुंदर दास। बस खाली आपको यहाँ पे ऑप्शन को लिख देना है, जो भी आपका यहाँ पे ऑप्शन सही होगा वहाँ पे लिख करके यहाँ पे लिख देना है श्याम सुंदर दास, इस तरीके से। अगला क्वेश्चन ये है आपका कि आनंद कादम्बिनी पत्रिका के संपादक करते थे, कौन करते थे आनंद कादम्बिनी पत्रिका के संपादक या संपादन, ठीक ना। तो देखो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर होगा बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन। तो यहाँ पे हम इनका शॉर्ट फॉर्म भी लिख सकते हैं। आप यहाँ पे अगर लिख दोगे प्रेमघन, प्रेमघन भी लिख दोगे ना तो एग्जामिनर समझ जाएगा, ठीक ना, कि बद्री नारायण चौधरी की बात की जा रही है, ठीक ना, इस तरीके से। अगला क्वेश्चन ये है आपका कि अष्टयाम की भाषा है, तो अष्टयाम की कौन सी भाषा है इसको आपको बताना है। तो अष्टयाम की कौन सी भाषा है आपकी? ब्रज भाषा। तो यहाँ पे लिखेंगे ब्रज भाषा। क्या लिखेंगे? ब्रज भाषा।
ठीक, इस तरीके से आपको लिखना है, ए टू जेड क्वेश्चन करना है। चलिए अब हम अगला क्वेश्चन समझते हैं कि बाला बोधिनी पत्रिका के संपादक थे। ठीक ना, बाला बोधिनी पत्रिका के संपादक कौन थे ये आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा आपका भारतेंदु हरिश्चंद्र। क्या लिखेंगे? भारतेंदु हरिश्चंद्र। ठीक, हरिश्चंद्र। ठीक, इस तरीके से आपको लिख देना है। अगला क्वेश्चन ये आपका कि भारतेंदु युग के लेखक हैं। तो भारतेंदु युग के लेखक कौन कौन से हैं, मैं आपको ऑप्शन दे दे रहा हूँ, ठीक ना, उसी में से आपको बताना है। यहाँ पे प्रताप नारायण मिश्र, राहुल सांकृत्यायन, वासुदेव शरण अग्रवाल, जैनेन्द्र कुमार। तो इसका राइट आंसर होगा प्रताप नारायण मिश्र, भारतेंदु युग के लेखक हो जाएंगे। यहाँ पे लिखेंगे प्रताप नारायण मिश्र, प्रताप नारायण मिश्र। ठीक, इस तरीके से, इस तरीके से आपको ए टू जेड क्वेश्चन को हल करना है, समझ रहे हैं ना। चलिए, बहुत ही यहाँ पे मेहनत लगा है तो वीडियो को एक बार लाइक जरूर कर देना। हिंदी प्रदीप के संपादक थे, इसका आपको राइट आंसर बताना है। तो हिंदी प्रदीप के संपादक कौन थे? बालकृष्ण भट्ट। यहाँ पर लिखेंगे बाल कृष्ण भट्ट। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन ये बोला जा रहा है कि चंद्रकांता संतति रचना है, किसकी रचना है या किस युग की रचना है, ये आपसे पूछ देगा। तो किस युग की रचना है? द्विवेदी युग की। यहाँ पे लिखेंगे द्विवेदी युग की। ठीक, द्विवेदी युग की, इस तरीके से। चलिए अगला बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, ब्राह्मण पत्रिका के संपादक थे। ये देखो, ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीटेड किया गया है, बारह में, तेरह में, चौदह में, सत्रह में और उन्नीस में। इस बार ये क्वेश्चन की मैं गारंटी ले रहा हूँ कि आएगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा प्रताप नारायण मिश्र हो जाएगा। ब्राह्मण पत्रिका वही लिखे थे। यहाँ पे लिखोगे प्रताप नारायण मिश्र, प्रताप नारायण मिश्र। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन ये है कि सरस्वती किस युग की पत्रिका है, ये आपको बताना है। तो सरस्वती भी द्विवेदी युग की पत्रिका है। किस युग की है? यहाँ पे लिख दोगे द्विवेदी युग।
द्विवेदी युग, इस तरीके से आपको हल कर देना है। अगला क्वेश्चन ये है आपका कि काशी नगरी प्रचारिणी सभा की स्थापना किसने की थी? तो ये की थी श्याम सुंदर दास ने। किसने की थी? श्याम सुंदर दास ने। तो यहाँ आप लिखेंगे श्याम सुंदर दास। इस तरीके से आपको हल करना है। तो ये तो आपको हो गए दस, और मैं यहाँ पे आपको बीस करवा दे रहा हूँ, ठीक ना। तो बीस के लिए हम यहाँ पे इस किताब से ही, ही मैं आपको क्वेश्चन और आंसर के साथ, ठीक ना, एमसीक्यू करवा दे रहा हूँ। तो यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे, जो जो यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट है उसको ही हम यहाँ पे हल करेंगे। देखो अगला क्वेश्चन ये है आपका कि द्विवेदी युग और छायावादी युग दोनों युगों में लेखन कार्य करने वाले लेखक हैं। तो किस लेखक ने द्विवेदी युग में भी काम किया और छायावादी युग में भी काम किया, ये आपको बताना बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो गुलाब राय इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएंगे। किस कौन से होंगे? गुलाब राय। अगला क्वेश्चन ये आपका कि द्विवेदी युग किसके नाम पर पड़ा है? आपको समझना पड़ेगा ना कि द्विवेदी युग किसके नाम पर पड़ा है। तो ये महावीर प्रसाद द्विवेदी इनका नाम था, महावीर प्रसाद के नाम पे पड़ा है। क्या है? महावीर प्रसाद के नाम पे। आप यहाँ पे चार ऑप्शन देख सकते हो। तो सेम टू सेम आपका पेपर में जो आएगा सेम टू सेम ऐसा ही क्वेश्चन आएगा कि द्विवेदी युग किसके नाम पर पड़ा है? महावीर प्रसाद, जयशंकर प्रसाद, हजारी प्रसाद, राम कुमार, इस तरीके से। चलिए अगला क्वेश्चन समझते हैं, जो यहाँ पे मोस्ट इंपोर्टेंट है उसको समझते हैं। द्विवेदी युग के निबंधकार कौन है? तो चंद्रधर शर्मा गुलेरी, इसका राइट आंसर हो जाएंगे इस तरीके से। अगला क्वेश्चन समझते हैं। देखो ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट किया गया है। निंदारस निबंध के रचनाकार हैं, तो हरिशंकर परसाई इसका राइट आंसर हो जाएंगे। निंदारस जो आपका निबंध है उसके रचनाकार कौन है? हरिशंकर परसाई। आप आवाज़ को एक बार सुन लेंगे ध्यानपूर्वक तो याद हो जाएगा कि हरिशंकर परसाई कौन से निबंध लिखे थे? निंदारस, ठीक ना, इस तरीके से। चलिए अगला यहाँ पे देखो, वासुदेव शरण अग्रवाल द्वारा लिखित निबंध राष्ट्र का स्वरूप, ये आता भी है, राष्ट्र का स्वरूप किस निबंध संग्रह, संग्रह से लिया गया है? तो ये पृथ्वी पुत्र, इसका राइट आंसर हो जाएगा। निबंध संग्रह का क्या नाम है? पृथ्वी पुत्र, ठीक ना, इस तरीके से। चलो ये जो क्वेश्चन है यहाँ पे देख रहे हो चिंतामणि के बारे में, बहुत ही काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 2016, 18, 11, 13 में लगातार ये पूछा गया क्वेश्चन है और इस बार भी आने की संभावना है, ठीक ना। इसको भी समझ लेते हैं कि चिंतामणि के रचनाकार हैं प्रेमचंद्र, श्याम सुंदर दास, आचार्य रामचंद्र शुक्ल या गुलाब राय। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी चिंतामणि के र-, रचनाकार या लेखक हैं। जब आप आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जीवन परिचय याद करोगे तो वहाँ पे आपसे पूछेगा कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल का एक रचना का नाम लिखिए, तो आपको लिख देना है यहाँ पे चिंतामणि, ठीक ना। चीज़ों को आप रिलेट करके पढ़ेंगे ना तो बहुत ही आसान लगेगा आपको।
ठीक, अगला क्वेश्चन समझते हैं। शिक्षा का उद्देश्य निबंध संपूर्णानंद जी द्वारा लिखित किस निबंध संग्रह से संकलित है? तो भाषा की शक्ति, इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक, देखिए एक और यहाँ पे क्वेश्चन पूछ दिया आपसे कि शिक्षा का उद्देश्य निबंध के कौन लेखक है या लेखक का नाम बताइए, तो डॉक्टर संपूर्णानंद। अभी मैंने बोला कि चीज़ों को जब आप रिलेट करके पढ़ोगे ना तो चीज़ें आसान हो जाती है। ठीक, इतनी चीज़ें। चलिए अगला क्वेश्चन समझते हैं कि सच्ची वीरता नामक निबंध के लेखक हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे देखो सरदार पूर्ण सिंह। इसका राइट आंसर कौन सा होंगे? सरदार पूर्ण सिंह। और ये जो क्वेश्चन है देख सकते हो अशोक के फूल निबंध है तो ललित, इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए और हम यहाँ पे 10-15 क्वेश्चन देख लेते हैं कि हरिशंकर परसाई का निबंध संग्रह है तो पगडंडियों का जमाना। पगडंडियों का जमाना क्या है? एक निबंध संग्रह है, ठीक ना, इसे कलेक्शन जिसे बोलते हैं। तो ये पगडंडियों का जमाना किसने लिखा है? हरिशंकर परसाई ने। ऐसे भी क्वेश्चन पूछ सकता है। अगला क्वेश्चन ये है कि भारतवर्षोन्नति कैसे हो सकती है, हिंदी गद्य की विधा है, तो निबंध है। ये क्या है? एक विधा है, एक विधा है जो कि यहाँ पे एक निबंध है। आवारा मसीहा, ये जो क्वेश्चन है बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आवारा मसीहा के नाम वाला। आवारा मसीहा नामक जीवनी विधा की रचना के लेखक का नाम बताइए, तो विष्णु प्रभाकर इसके राइट आंसर हो जाएंगे, क्योंकि ये विष्णु प्रभाकर द्वारा ये लिखा गया है आवारा मसीहा। बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप याद कर लीजिए, कहीं पे लिख लीजिए, नोट कर लीजिए, ठीक ना। चलिए अगला क्वेश्चन समझते हैं। यहाँ पे देखो, देखो ये क्वेश्चन, सुनीता विधा की दृष्टि से रचना है, तो उपन्यास की, किसकी है? उपन्यास विधा है, ठीक। अब यहाँ पे देखो अगला क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से नाटक है, चार ऑप्शन दिए गए हैं, कौन सा इसमें से नाटक है, इसको आपको चूज करके लिखना है। तो उत्तर प्रियदर्शी ये क्या है? एक नाटक है, ठीक ना। चलिए अगला क्वेश्चन समझते हैं। प्रेमचंद की उपन्यास नहीं है, इसमें से कौन सा ऑप्शन प्रेमचंद की उपन्यास नहीं है? तो गोदान प्रेमचंद्र लिखे हैं, निर्मला भी प्रेमचंद लिखे, लिखे हैं, रंगभूमि भी प्रेमचंद लिखे हैं, लेकिन यहाँ पे देखो त्यागपत्र इन्होंने नहीं लिखा है। अब ये जो क्वेश्चन देख पा रहे हैं, जो बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि हिंदी का पहला मौलिक उपन्यास का नाम बताइए, परीक्षा गुरु। बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक ना। चलिए अगला क्वेश्चन कि संयोगिता स्वयंवर नाटक के लेखक हैं, तो श्रीनिवास दास जी इसके राइट आंसर हो जाएंगे। तो इस तरीके से आपको पेपर में याद करना है और पेपर में किस तरीके से लिखना है हमने सब कुछ बता दिया है।
ठीक ना। हमने पूरा यहाँ पे डिटेल में बता दिया कि किस तरीके से चीज़ों को लिखना है, याद करना है, समझना है। अगर ये वीडियो आपको एक बार में याद नहीं होती है तो वीडियो को दो बार देखिए, तीन बार देखिए, आपको याद हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल लगी होगी तो वीडियो को एक लाइक करिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए अपने दोस्तों में, अपने फ्रेंड में, अपने रिश्तेदारियों में, ठीक ना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।